नमस्कार, capital tv का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आजकल पूरा विपक्ष किसी चीज में अपना दम नहीं दिखा पा रहा है तो विरोध कर, माहौल खराब कर अपना दम दिखाने की कोशिश में लग गया है। पर अफसोस इसमें भी विपक्ष बेदम ही है। नीट और नेट के मुद्दे को लेकर मोदी सरकार एक्शन में है, कार्रवाई भी हो रही है, पर Congress पार्टी ने आज इसे बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश की। Congress कार्यकर्ताओं ने आज कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस और Congress कार्यकर्ताओं के बीच में धक्का मुक्की की भी खबर सामने आई, कईयों को हिरासत में भी लिया गया। तो वहीं दिल्ली में जल संकट को लेकर एक अलग ही नौटंकी शुरू की गई। वैसे आम आदमी पार्टी नौटंकी करने में माहिर है, पर नौटंकी दिल्ली सरकार की जल संकट को लेकर नाकामी को दर्शा रहा है। पानी की मांग को लेकर जल मंत्री आतिशी ने जंगपुरा के भोगल में अनिश्चितकालीन अनशन सत्याग्रह शुरू कर दिया है। साथ ही लोकसभा का Pro-Tem Speaker नियुक्त होते ही बवाल भी शुरू हो गया है। Congress पार्टी के नेता Jairam Ramesh ने सरकार के फैसले पर सवाल खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि ये संसदीय परंपरा के खिलाफ है। तो अलग-अलग मुद्दों को लेकर विपक्ष का बवाल, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
शुरुआत Congress पार्टी के विरोध प्रदर्शन से ही करते हैं। आज इंटरनेशनल योगा डे है, मोदी जी ने श्रीनगर से संदेश दिया, लेकिन विपक्ष क्या इस दिन को विरोध में बदलना चाहता था? क्योंकि प्रोटेस्ट करना था तो कल भी कर सकते थे, और ये प्रोटेस्ट सक्सेस क्यों नहीं रहा?
देखिए, प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है? प्रोटेस्ट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये लोग, ये जो पेपर लीक माफिया है, कोचिंग माफिया है, ये जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस का एक जो मकड़ जाल बना हुआ है, उसको बचाने के लिए आप इस चीज को समझिए। इनको अगर ये जो पेपर लीक करने वाला गैंग है उसको पनिश करना है तो आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक मांग करनी चाहिए कि सरकार इस सत्र में एक कड़ा कानून लेकर के आए, लेकिन नहीं। कारण इसको समझ लीजिए क्या है। मैं बार-बार कहता हूं, जितने भी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, they can not survive without political protection. भाई, तमिलनाडु में एजुकेशन माफिया कितना अरबों खरबों कमाता है, ये कोई जान, कोई छिपी हुई बात तो नहीं है। महाराष्ट्र हो, कर्नाटक हो, दिल्ली हो, ये सारे लोग ये क्वेश्चन पेपर लीक करवाने वाले, एग्जाम में पास करा करके झांसा दे करके लोगों से पैसे ऐंठने वाले, ये कोचिंग क्लास वाले, ये सारे लोग एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं और ये सारा पैसा हर पॉलिटिकल पार्टी के पास जाता है। हर का अपना सेटिंग है।
और इसीलिए मामला इतना विशाल हो रहा है कि सरकार कुछ न कुछ ऐसा कानून लेकर के आ जाए कि बिल्कुल खत्म हो जाए ये लोग, तो उसको बचाने के लिए आप क्या करेंगे? आप इसको पॉलिटिकल कलर दे देंगे। पॉलिटिकल कलर देंगे तो मामला जो है वो इधर उधर हो जाएगा। भाई तमिलनाडु में क्यों नहीं आपके साथ डीएमके वाले आए? बिहार में आरजेडी वाले क्यों नहीं प्रोटेस्ट कर रहे हैं? लखनऊ में समाजवादी पार्टी क्यों नहीं आई? दिल्ली में आम आदमी पार्टी क्यों नहीं आई? भाई आप अकेले कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? और ये हर राज्य के जेलों में ये माफिया वाले सब जेल के अंदर है। कोई ऐसा राज्य नहीं है कि जहां पेपर लीक करवाने वाले, एजुकेशन माफिया वाले, ये सारे लोग जेल में नहीं है। दो महीना, साल भर, एक साल, दो साल जेल में रहते, वापस आ जाते। लेकिन ये बदस्तूर ये रैकेट जारी रहता है। मतलब ब्यूरोक्रेट्स को भी पैसा मिल रहा है, पुलिस को भी मिल रहा है और पॉलिटिकल पार्टीज को भी मिल रहा है। और मैं आपको कह दूं, इस पाप में कोई पॉलिटिकल पार्टी इससे अछूती नहीं है। ये ऐसा धंधा है, इसमें सारे लोग इसमें नंगे हैं। तो आप क्या कर रहे हो? आप उसको कैसे ये सिस्टम जारी रहे, कैसे हौच-पौच करके मामले को खत्म करवा दें, उसमें लगे हुए हो। अगर युवाओं की चिंता राहुल गांधी को है तो एक सिंपल सा प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए, एक प्राइवेट मेंबर बिल लेकर के आइए कि भाई जो कोई भी इसमें आएगा उसे फांसी की सजा, देखते कौन मना करता है। लेकिन आपको वो काम करना नहीं है, आपको उनको प्रोटेक्ट करना है। सरकार को अभी इमीडिएटली ये घोषणा कर देनी चाहिए कि हम एक कड़ा कानून लेकर के आ रहे हैं, आतंकवाद की तरह इसको हम ट्रीट करेंगे। जो लोग इस काम में इन्वॉल्व होंगे वो भी उसी तरीके से पनिश किए जाएंगे, जो लोग इसके समर्थन में होंगे उनको भी उसी तरीके से पनिश किया जाएगा। तो ये काम अगर ये लोग करते हैं तो ये लगेगा कि पॉलिटिकल क्लास जो है वो युवाओं के भविष्य के बारे में कुछ सोच रहा है।
बिल्कुल, काम क्या करेंगे, माहौल खराब करते हैं। लेकिन इस प्रोटेस्ट में अगर राहुल गांधी शामिल हो जाते, प्रियंका वाड्रा शामिल हो जाती, तो ये प्रोटेस्ट ऑटोमेटिक बड़ा हो जाता, क्या पता जनता का भी समर्थन मिल जाता, छात्र भी आ जाते। लेकिन पूरा प्रोटेस्ट जो है वो फेल रहा। राहुल गांधी क्यों नहीं आए? और एक चीज आपसे समझना चाहेंगे कि ये जो प्रोटेस्ट हुआ है उसमें इंडी गठबंधन कहाँ रहा? एकजुटता की बात होती है, साथ में कुछ करते हैं।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि जैसा आपने कहा, अगर प्रियंका वाड्रा शामिल हो जाती या राहुल गांधी शामिल हो जाते तो ये प्रोटेस्ट और बड़ा होता। लेकिन मुझे लगता है कि अगर बड़ा प्रोटेस्ट होता तभी ये शामिल होते। इनको पहले से इनपुट मिल चुका था कि इस भीड़ का हिस्सा मत बनो। अभी जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसमें तो युवा लोग हैं, ज्यादा लोग नहीं होंगे, लेकिन वो लोग भी हैं जो कि क्रांतिकारी बनने की कोशिश में पुलिस पर पथराव कर दे, बैरिकेड तोड़ दे। तो जो बैरिकेड तोड़ा जाएगा, पुलिस पर पथराव होगा, हंगामा होगा, तो प्रियंका वाड्रा हो या राहुल गांधी हो, ये सबकी पिटाई कुटाई हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि वो देखते रहेगा ये प्रियंका वाड्रा है तो उनको खींचकर जेल न ले जाओ, हिरासत में न रखो, जैसे अजय राय को हिरासत में लिया गया। तो इसीलिए इन लोगों ने तो पहले मान लिया था कि प्रियंका वाड्रा, राहुल गांधी जैसे लोग सड़क पर तभी उतरेंगे जबकि इनको लगेगा कि लाखों की संख्या में लोग उतर रहे हैं। जब दूसरी पार्टी के गठबंधन सहयोगी जो है वो लोग इनको सपोर्ट करेंगे। लेकिन इस मसले पर विपक्ष के अंदर भी क्रेडिट वार चल रहा है। कोई भी पार्टी ये नहीं चाह रही है कि राहुल गांधी से अगर नीट के छात्रों का प्रतिनिधिमंडल मिला है तो ममता बनर्जी से क्यों नहीं मिला, Arvind Kejriwal की पार्टी के किसी नेता से क्यों नहीं मिला, शरद पवार उद्धव ठाकरे के पास क्यों नहीं गया। ये नीट का जो एग्जाम होता है वो किसी स्टेट लेवल का एग्जाम तो है नहीं, ये तो ऑल इंडिया एग्जाम है और इसमें सेंट्रल कोटा और स्टेट कोटा होता है 85 और 15% का, कि स्टेट के जितने कॉलेजेज है मेडिकल के उसमें 85% कोटा जो होगा स्टेट गवर्नमेंट का और फिर 15% कोटा ऑल इंडिया रैंक से तय होंगे। ये तो हर स्टेट में मेडिकल कॉलेज है, तो उन स्टेट में वहां के छात्र जो हैं वो अपने आसपास के जो क्षेत्रीय पार्टी है उन नेताओं से मुलाकात करते। ये सब के सब प्रतिनिधि मंडल है जो राहुल गांधी से मुलाकात कर रहा है तो Arvind Kejriwal की पार्टी क्यों सपोर्ट करे, शरद पवार की पार्टी क्यों सपोर्ट करे। तो ये इन लोगों के बीच सामंजस्य नहीं है, कौन नेता बड़ा बनेगा, किसके कंधों पर विपक्ष की जिम्मेदारी आ जाए, कौन विपक्ष का एक सर्वमान्य नेता बने, अभी ये लोग इसी में उलझे हुए हैं। इसलिए विरोध प्रदर्शन जो है ये राहुल गांधी के लिए सिर्फ मीडिया में जिंदा रहने का साधन है, क्योंकि अब ये पूरी तरह से लड़ाई हार चुके हैं। ये बोल रहे हैं पूरे एजुकेशन सिस्टम के ऊपर भारतीय जनता पार्टी संघ का अधिकार हो गया है, वर्चस्व हो गया है। तो इससे पहले एजुकेशन सिस्टम पर किसका वर्चस्व था? अभी भी ये वामपंथी इतिहासकारों के दो चार लाइनें चेंज की जा रही है तो ये भड़क उठते हैं। तो आगे अभी तो बहुत कुछ परिवर्तित किया जाना है, अभी तो आपके खानदान के इतिहास से भी छेड़छाड़ किया जाएगा, जो पूरी इतिहास की किताबों में 80% नेहरू और 20% में सारे प्रधानमंत्री निपटा दिए जाते हैं। जैसे ये तीन मूर्ति को जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल म्यूजियम लाइब्रेरी बनाया गया था, अब पीएम मेमोरियल लाइब्रेरी बना दिया गया। उसी तरीके से पूरे इतिहास बदले जाएंगे, तब राहुल गांधी को पता चलेगा एजुकेशन सिस्टम में फेरबदल क्या होता है।
बात दिल्ली की करें तो खैर आज केजरीवाल की रिहाई की खुशी मननी थी, लेकिन वो मातम में बदल गया। अनशन का जो ऐलान आम आदमी पार्टी की तरफ से किया गया था, सत्याग्रह आंदोलन, उसकी शुरुआत आतिशी ने कर दी है। क्या ये सरेंडर है?
देखिए, जब आपसे काम नहीं होता है, जब आप ये समझ जाते हो कि हम पानी नहीं मुहैया करा सकते, जब आपको ये समझ में आता है कि भाई मैं कामचोर हूँ, मैं निकम्मा हूँ, मुझसे नहीं हो पाएगा, सरकार नहीं चला सकते, पानी नहीं मुहैया करा सकते, बिजली नहीं दे सकते, तो क्या करेंगे आप? तो कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे कि जिससे इज्जत भी बच जाए और हमारी कामचोरी भी छिप जाए, तो आप धरना प्रदर्शन करने लग जाएंगे। भाई आपका काम क्या है? सरकार का काम होता है कि अगर पानी नहीं है तो पानी लेकर के आओ, बिजली नहीं है तो बिजली की व्यवस्था करो, दवाई नहीं है तो दवाई की व्यवस्था करो, स्कूल में किताबें नहीं है तो वो कौन ला करके देगा? मोदी जी ला करके देंगे। जब सब काम केंद्र सरकार को ही करना है तो तुम्हारा काम क्या है? बंद करो ये सब, बंद बकवास बंद करो ये सारे चीज। तो आपसे काम नहीं होगा तो हम भूख हड़ताल पे बैठ जाएंगे। और प्रधानमंत्री कल कहें कि भाई हम भी भूख हड़ताल पे बैठ जाएंगे, भाई हमसे ये ये काम हम नहीं कर सकते। कल दूसरे राज्य का मुख्यमंत्री कहे कि भाई हम पानी हमारे यहाँ भी नहीं है, हम भी भूख हड़ताल पे बैठ जाएंगे, देश चलेगा ऐसे?
लेकिन आतिशी कह रही है कि जब तक समस्या का निपटारा नहीं होगा एक अन्न का दाना नहीं खाएंगे।
वो तो आज बारिश वारिश हो गया, दस दिन इनको छोड़ देना चाहिए, इनकी नौटंकी उसी में खत्म होगी। भाई तुम्हारा काम है, तुम जानो, और नहीं मुहैया करा सकते हो इस्तीफा दो, घर जाओ। If you are incompetent leave and go. कौन सा तुम्हारे में मैंने वो सुरखाब के पर लगे हुए हैं कि बिना तुम्हारे जो है देश चलेगा ही नहीं, दिल्ली चलेगा ही नहीं। किसी दूसरे कॉम्पिटेंट आदमी को बनाओ। आपको सुप्रीम कोर्ट गए, वहां लताड़ पड़ी। आप जो है यमुना बोर्ड में गए, वहां भी आपकी दाल नहीं गली। भाई आप इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओगे नहीं, पाइपलाइन बिछाओगे नहीं, कुछ चिंता करोगे नहीं। भाई कहाँ है भाई वो केजरीवाल?
जेल में।
जेल में तो चला गया, लेकिन वो कहाँ है उसके वादे? 2014 से हर एक साल के बाद उसका वो सीरीज में देख रहा था कि आपका बेटा आपको 24 घंटे पानी मुहैया कराएगा। भाई कहाँ से लाएगा? भीख मांग करके हरियाणा वाले से। ये क्यों नहीं कहा कि हरियाणा वाले हमें देंगे तब 24 घंटे हम पानी देंगे, और पानी भी कैसा देंगे कि टोटी से ही मुंह लगा के पी लोगे, आरओ की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिल्टर की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही तो केजरीवाल का वादा था। नहीं पूरा कर सकते हो तो कह दो भाई नहीं पूरा होगा। ये तमाशा क्यों हो रहा है? देखिए, सौ बात की एक बात, ये लोग ओवर एम्बिशियस लोग हैं, इनकॉम्पिटेंसी।
ओवर एम्बिशियस बट इनकॉम्पिटेंट, यही इन लोगों की खासियत है। और इस चीज़ को छिपाने के लिए मीडिया और ये और वो सारा कुछ, आज तो बहुत ये लोग तमाशा कर रहे थे कि ये काम करेंगे वो काम करेंगे, आएंगे वो कहाँ से, तिहाड़ जेल से सीधे भोगल आएंगे जहाँ पे ये धरना प्रदर्शन कर रही है, बड़ा विशाल हो जाएगा, मीडिया इवेंट बनाएंगे। भाई देखिए, लड़ झगड़ के घर नहीं चलता। आप ये सोचोगे केंद्र सरकार से लड़के, हरियाणा से लड़के, यूपी से लड़के, हिमाचल से लड़के, सबसे लड़के आप अपनी सरकार चला लोगे, ये बड़ा मुश्किल प्रपोजिशन है। और ये जो तमाशा है दिल्ली की जनता डिजर्व करती है। आप थैला भर भर के आप उनको वोट देंगे तो यही पाएंगे। फ्रॉड को वोट पड़ेगा तो फ्रॉड में आपको रिटर्न में मिलेगा।
बिल्कुल सर, लेकिन Pro-Tem Speaker की नियुक्ति, इसको लेकर भी बवाल हो गया है, Congress पार्टी सवाल खड़े कर रही है।
देखिए, Congress पार्टी का काम सिर्फ सवाल खड़ा करना है। Congress अपने इतिहास को नहीं देखती है और ये नहीं समझती है कि परंपरा, संविधान, कानून, व्यवस्था क्या कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है। राहुल गांधी ने, Jairam Ramesh ने सवाल उठा दिया, Pro-Tem Speaker कैसे भर्तृहरि महताब को बना दिया आपने? सबसे वरिष्ठ सांसद तो हमारे पार्टी के हैं के सुरेश, तो उनको बनाया जाना चाहिए था, आठवीं बार जीत कर आए हैं, ये तो महताब साहब सातवीं बार जीत कर आए हैं। लेकिन संविधान क्या कहता है, Pro-Tem Speaker शब्द का उपयोग कहां किया गया है, क्या Congress के ये लोग बताएंगे? अगर इनको तकलीफ इतनी है और संविधान विरोधी फैसला ये है तो ये सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, लेकिन ये नहीं जाएंगे क्योंकि पहले भी ये धक्का खा चुके हैं सुप्रीम कोर्ट से Pro-Tem Speaker के मामले में। Pro-Tem Speaker शब्द का उपयोग कहीं संविधान में है ही नहीं। इस शब्द का इस्तेमाल केवल और केवल संसदीय कार्य मंत्रालय के नियमावली में है और उसमें इस शब्द का इस्तेमाल किया गया है। Pro-Tem Speaker नहीं होता, बल्कि संविधान में तो यही कहा गया है, आर्टिकल 99 पढ़ लें, ये लोग देख लें कि जो संसद के नवनिर्वाचित सदस्य होंगे उसके शपथ ग्रहण के लिए राष्ट्रपति को अधिकृत किया गया है। लेकिन चूंकि राष्ट्रपति सारा काम नहीं कर सकते तो इसके लिए राष्ट्रपति नियुक्त करेंगे एक व्यक्ति को और दूसरे व्यक्ति को उनकी सहायता के लिए नियुक्त करेंगे, यानी कि संसद का ही कोई सदस्य होगा। जो परंपरा इन लोगों ने बना दिया कि सबसे ज्यादा समय तक संसद सदस्य रहे हैं उसको बनाया जाएगा। अलग-अलग समय पर इसमें चेंजेज आए हैं और Congress ने भी कई बार ऐसा काम किया है, इसीलिए ये परंपराएं कोई जरूरी नहीं है कि निभाई जा सके। और ये परेशान किस बात को लेकर है?
जहां तक स्पीकर की नियुक्ति की बात है, अभी तो Congress को ये खुद ही समझ लेना चाहिए कि स्पीकर किसका होना चाहिए। सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी, एनडीए के कोई भी पार्टनर ने अब तक ये नहीं कहा स्पीकर के मामले में हम समर्थन नहीं देंगे। तो फिर आपके पास जब संख्या ही नहीं है तो फिर स्पीकर नियुक्ति के लिए और उसके चुनाव के लिए Pro-Tem Speaker के ऊपर सवाल क्यों खड़ा कर रहे हो कि हमारे सांसद को होना चाहिए? क्योंकि तुम्हारे अंदर ये पनप रहा है कि मेरा सांसद होगा तो सदन में कुछ न कुछ खेल करेगा। ये तो इनके अंदर की चीजें हैं, सुप्रीम कोर्ट में ये जाएगा नहीं, क्योंकि पहले ही इनके जो दो महारथी हैं, सिब्बल और सिंघवी, ये दोनों सुप्रीम कोर्ट में गए थे कर्नाटक के मामले में। जब कर्नाटक में Pro-Tem Speaker नियुक्त किया गया विधानसभा चुनाव के बाद, जब येदियुरप्पा को बहुमत साबित करना था तो उस समय ये सुप्रीम कोर्ट ही गए थे, तीन जजों की बेंच बैठी और वहां पर जो केजी बोपैया वहां पर Pro-Tem Speaker बनाए गए थे, इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि ये गलत है, नाजायज है, इनसे वरिष्ठ सदस्य भी बैठे हुए इनको बना दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि संवैधानिक बाध्यताएं नहीं है, जिन्हें गवर्नर ने बना दिया बना दिया वही है जो बहुमत साबित करेंगे, आगे इस विवाद को खत्म कीजिए। इन लोगों ने यहां तक मांग की कि आप ही किसी को नियुक्त कर दीजिए, लेकिन ये चाल उनकी नहीं चली। अब ये तो जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, तो ये आदेश तो यहां लोकसभा में भी काम आएगा, तो ये न सुप्रीम कोर्ट जाएंगे न ही यहां पर अपना संख्या बल दिखाएंगे, सिर्फ और सिर्फ बवाल करेंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब Pro-Tem Speaker आए हैं, फिर स्पीकर की नियुक्ति होगी, चुनाव होगा और उसके बाद ये लोग सिर्फ छाती पीटते रह जाएंगे।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो बीजेपी सांसद भर्तृहरि महताब अठारहवीं लोकसभा में Pro-Tem Speaker होंगे। महताब ही नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलाएंगे, पर इससे विपक्ष को दिक्कत होने लग गई है। विपक्ष विरोध जता रहा है, इस पर राजनीति भी शुरू हो गई है। साथ ही NEET पेपर लीक और नेट परीक्षा रद्द को लेकर भी राजनीति जारी है और दिल्ली में पानी की संकट को लेकर नया विरोध भी शुरू हो गया है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखिए। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।